ये देखिए यहाँ पर, ये जो ऊपर वाली होती है, ये कैनपी होती है और ये जो नीचे की तरफ़ होते हैं ना, ये जो छोटे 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 प्लांट्स होते हैं, ये अंडर स्टोरी बनाते हैं। अब आगे बताते हैं would we see similar kind of trees क्या हम लोगों को सिमिलर ही काइंड ऑफ़ ट्रीज देखने के लिए मिलते हैं सारे के सारे फॉरेस्ट में? पूजो ये बात पूछता है। तो प्रोफेसर अहमद कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है। Due to different climatic condition there are varieties in the type of trees and other plants
तो जो किस तरीके का फॉरेस्ट होगा, किस तरीके के वहाँ पे प्लांट्स और ट्रीज या सब जो भी मिलेगा वो डिपेंड करता है क्लाइमेटिक कंडीशन पे। मतलब जिस इलाके का जैसा क्लाइमेट होगा उसी के हिसाब से वहाँ के पेड़ पौधे उगते हैं, ऐसा बताते हैं professor Ahmed.
the type of animals also differ from forest to forest तो कैसे कैसे जानवर होंगे वो भी बदल जाता है। हर जंगल में शेर तो नहीं होते हैं, है ना? तो इसी तरीके से क्लाइमेट पे डिपेंड करता है कि कौन सा जानवर या कौन सा पेड़ पौधा कहाँ पर उगेगा। Few children were busy watching beautiful butterflies fluttering here and there on a flowers of shrubs and herbs तो कुछ बच्चे बटरफ्लाई जो होती है ना, उसको देखने लगते हैं, जो कि हर्ब्स और शर्ब्स पर घूम रही होती है इधर से उधर। हर्ब शर्ब होते हैं छोटे छोटे प्लांट्स इनकी स्टेम वीक होती है। They had a close look at the bushes bushes होती है झाड़ियाँ, वो झाड़ियों की तरफ़ भी देखने लगते हैं। While doing that their hair and clothes had seeds and thorns clinging to them तो बच्चे झाड़ियों की तरफ़ देखने लगते हैं ना तो उनके देखते हैं कि झाड़ियों के जो छोटे छोटे से बाल होते हैं, वो बच्चों के कपड़ों पे लग जाते हैं, बीज भी लग जाते हैं बच्चों के कपड़ों पे थॉर्न्स थॉर्न्स होते हैं, कांटे भी बच्चों के कपड़ों पे लग जाते हैं। They came across numerous insects उनको जंगल में बहुत सारे कीड़े भी दिखते हैं स्पाइडर होती है ना मकड़ी भी दिखती है और स्क्विरल्स गिलहरी एंट्स और काफ़ी सारे छोटे छोटे एनिमल्स उन लोगों को दिखते हैं। Animals on the bark of the tree tree के जो बार्क होता है ना, तना उस पर दिखते हैं प्लांट की लीव्स पर दिखते हैं, कुछ सड़ी हुई जो पत्तियाँ होती हैं, जो फ्लोर पे पड़ी होती हैं, उस पर भी बहुत सारे कीड़े मकोड़े बच्चों को देखने के लिए मिलते हैं। They started making sketches of these creatures तो बच्चे स्केच वगैरह बनाने लगते हैं पेंटिंग बनाने लगते हैं। The forest floor seem dark coloured and was covered with a layer of dead and decaying leaves
तो फॉरेस्ट का जो फ्लोर होता है, फॉरेस्ट की जो ज़मीन होती है ना, वो काफ़ी डार्क से कलर की होती है और जो पत्तियाँ वगैरह होती हैं वो उस पर गिरी हुई होती हैं, जो कि सड़ रही होती हैं।
फ्रूट्स भी गिरे होते हैं seeds twigs and small herbs the decaying matter was moist and warm
तो बहुत सारी चीज़ें देखिए, फ्लोर दिखा रखा है, जैसे पत्ते वत्ते गिरे होते हैं, चीज़ें यहाँ पर सड़ भी रही होती हैं, खाद बन रही होती हैं। चिल्ड्रन जो है काफ़ी सारे सीड्स वहाँ से उठा लेते हैं, लीव्स भी उठा लेते हैं अपने कलेक्शन के लिए जो नीचे पड़ी हुई होती हैं।
Walking over the dead leaf layer on the forest floor was like walking over a spongy carpet. Spongy carpet जैसा, जैसे चट चट आवाज़ करने वाले कार्पेट पे चल रहे हो, ऐसा लग रहा था। Is the decaying matter always warm क्या जो डिकेइंग मैटर होता है वो हमेशा गर्म होता है, मॉइस्ट, गीला और गर्म होता है? प्रोफेसर बच्चे पूछ रहे होते हैं। Professor Ahmed suggested that the children could perform an activity to get an answer to this question. इसका आंसर लेने के लिए बच्चे एक एक्टिविटी को परफॉर्म कर सकते हैं। तो एक्टिविटी 17.3 हमें बताई गई है। इसमें क्या करना है देखिए, डिग अ स्मॉल पिट, एक गड्ढा खोदना है। Put vegetable waste and leaves in it, एक गड्ढा खोदिए, उसमें जो आपके घर की जो सब्जियों के छिलके होते हैं, लीव्स, पत्तियाँ वगैरह पेड़ों से टूट करके गिर जाती हैं, उनको आप उस गड्ढे में डाल दीजिए। उस गड्ढे को फिर आप मिट्टी से कवर कर दीजिए और उसमें कुछ पानी डाल दीजिए। तीन दिन के बाद वो जो मिट्टी से आपने कवर करा था वो मिट्टी हटाइए, तो does the pit feel the warm inside, तो क्या अंदर की तरफ जो पिट होता है, पिट का मतलब होता है गड्ढा, के अंदर की तरफ गड्ढे में कुछ गर्म गर्म लग रहा है, तो हाँ भी लगता है, यस। तो पहेली पूछती है there are so many trees here, यहाँ पर कितने सारे ट्रीज हैं। Also there are many forest like this, और ऐसे भी बड़े सारे फॉरेस्ट होते होंगे पूरी दुनिया में। What difference will it make if we cut some forest for a factory, तो भाई अगर हम एक फॉरेस्ट काट देंगे, इतने सारे फॉरेस्ट है दुनिया में, तो एक फॉरेस्ट काटने से फैक्ट्री बन जाएगी तो क्या हो जाएगा। तो प्रोफेसर अहमद पहेली की बात का जवाब देते हैं, you have read about autotrophs, आपने ऑटोट्रॉप्स के बारे में पढ़ा है, हेट्रोट्रॉप्स के बारे में पढ़ा है एंड सेप्रोट्रॉप्स के बारे में भी पढ़ा है चैप्टर के स्टार्टिंग में, सॉरी बुक के स्टार्टिंग में। तो ऑटोट्रॉप्स कौन होते हैं? जो अपना खाना खुद बनाते हैं, जैसे कि प्लांट्स। हेट्रोट्रॉप्स कौन होते हैं? जो अपना खाना खुद नहीं बनाते हैं बल्कि डिपेंड करते हैं किस पर? प्लांट्स पर, जैसे कि ह्यूमन बीइंग। सेप्रोट्रॉप्स वो लोग होते हैं ऐसे जानवर जो कि सड़ी गली चीज़ें खाते हैं। तो आप लोगों ने पढ़ा था ग्रीन प्लांट्स के बारे में कि वो अपना खाना प्रोड्यूस करते हैं, और सारे के सारे एनिमल्स जो हैं, हर्बीवोर्स हो गए चाहे कार्निवोर्स हो गए, वो किस पर डिपेंड करते हैं? वो डिपेंड करते हैं इन पर, प्लांट्स पर, है ना, इन पर डिपेंड करते हैं और इनका ही, इनसे ही खाना लेते हैं। डिपेंड अल्टीमेटली ऑन प्लांट्स, सारे के सारे अल्टीमेटली तो प्लांट्स पर ही डिपेंड कर रहे हैं ना खाने के लिए, क्योंकि देखिए हर्बीवोर क्या है, घास खा रहा है, कार्निवोर किसे खा रहा है, हर्बीवोर को खा रहा है। तो इनडायरेक्टली हर्बीवोर्स जब नहीं होंगे तो कार्निवोर किसे खाएगा, है ना। तो सब प्लांट्स पे ही तो डिपेंड करते हैं, पूरी दुनिया पेड़ों पर ही डिपेंड करती है। Organism which feed on plants often eat, often get eaten by other organisms. तो जो जानवर प्लांट्स खाते हैं उन्हें दूसरे जानवर खा लेते हैं और ये साइकिल चलती रहती है। एग्जाम्पल के लिए ग्रास जो है वो इंसेक्ट खाते हैं, which in turn is taken by the frog. Insect grass खा रहा है और ग्रास इंसेक्ट को कौन खा रहा है, फ्रॉग खा रहा है, फ्रॉग को स्नेक खा रहा है, और इस तरीके से चेन बन जाती है। और इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, फूड चेन बोलते हैं। ग्रास से इंसेक्ट, इंसेक्ट से फ्रॉग्स, फ्रॉग से स्नेक और ईगल। ये देखिए ये क्या बन गई, फूड चेन ये बन जाती है। Many food chain can be found in the forest. Forest में बहुत सारी फूड चेन हम लोगों को देखने के लिए मिल जाती हैं और सारी की सारी फूड चेन एक दूसरे से लिंक होती हैं। फूड चेन का क्या मतलब हुआ कि देखिए चेन बन रही है ना पूरी, ग्रास को इंसेक्ट ने खाया, इंसेक्ट को खाया फ्रॉग ने, फ्रॉग को खाया स्नेक ने, इंसेक्ट को खाया ईगल ने, तो पूरी चेन बन गई। इसको हम फूड चेन बोलते हैं क्योंकि खाना है एक दूसरे, मतलब एक दूसरे को नहीं खा रहे, ये इसको ये इसको ऐसे करके खा रहे हैं। If any one food chain is डिस्टर्ब, अगर कोई भी एक डिस्टर्ब हो गया, यहाँ पर फ्रॉग नहीं बचा तो इंसेक्ट्स बहुत ज़्यादा नहीं हो जाएंगे और फिर स्नेक किसे खाएगा, दिक्कत है ना। तो यही होता है। It affect other food chain. Every part of the forest is dependent on the other part. तो फॉरेस्ट का एक पार्ट दूसरे पे डिपेंड करता है। If we remove one component, अगर हम ट्रीज फॉरेस्ट से हटा दें तो बाकी सारे जो जानवर, कीड़े मकोड़े, चिड़िए, वो लोग कहाँ जाएंगे? तो ये देखिए, inter relationship of plant, soil and decomposers in a forest. Plant, मिट्टी, डिकम्पोजर्स जो लीव्स वगैरह गिरती हैं उसको सड़ाते हैं, उसका रिलेशन बताया गया है। न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं ज़मीन से, डिकम्पोजर्स जो पत्तियाँ वगैरह गिरती हैं उनको सड़ाते हैं, मिट्टी में ही तो सब कुछ है। फोटोसिंथेसिस कर रहे होते हैं, ऑक्सीजन प्रोड्यूस कर रहे होते हैं और पानी से नरिशमेंट मिल रहा होता है प्लांट को।
बच्चों से पूछा कि आप लोग लीव्स उठा लीजिए, जो ज़मीन पर थी बहुत सारी लीव्स, तो उठा लीजिए। Observe them under a hand lens lens. तो आप जो ज़मीन पर लीव्स हैं आप उनको उठाइए और जो आपके पास आप लोग लेंस लेकर के आए थे ना बच्चे,
तो उसमें आप लोग ऑब्जर्व करिए। They found tiny mushrooms over the drying leaves. तो उन्होंने देखा छोटे छोटे मशरूम ऐसे करके हो रखे हैं वहाँ पर लीव्स पर। They also saw an army of tiny insects. उन्होंने देखा कि छोटे छोटे से इंसेक्ट्स, छोटे छोटे से कीड़े भी उन पत्तों पर हैं। Millipedes, ants and beetle on them. बहुत अलग अलग कीड़े वहाँ पे उन्हें देखने के लिए मिले पत्तों पर। They were wondering how these organisms live there. तो बच्चों को लगा कि ये ऑर्गेनिजम्स किस तरीके से रहते होंगे यहाँ पर। प्रोफेसर अहमद ने एक्सप्लेन किया कि इन एनिमल्स के अलावा जो हम आसानी से देख पा रहे हैं, काफ़ी सारे ऑर्गेनिजम्स, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी मिट्टी में रहते हैं। काफ़ी सारे और कीड़े मकोड़े और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, माइक्रो का मतलब होता है बहुत छोटा, तो बहुत ही छोटे ऑर्गेनिजम्स भी वहाँ जंगल में रहते हैं। पहेली सोचने लगी जो मशरूम है और बाकी सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, ये लोग क्या खाते होंगे? तो प्रोफेसर अहमद ने रिप्लाई किया, ये फीड करते हैं, ये खाते हैं dead plant, animal tissue and convert them into dark coloured substance called humus. तो ये जो छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, मशरूम्स हैं, कीड़े मकोड़े, ये क्या खाते हैं? तो जो चीज़ें सड़ जाती हैं ना, जानवर जो मर जाते हैं, जो सड़ी हुई चीज़ें हैं, वो ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स खाते हैं और ह्यूमस बना देते हैं। ह्यूमस जो है वो हमारी सॉइल को बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना देता है। तो हम लोगों ने चैप्टर नाइन में भी पढ़ा था ह्यूमस के बारे में कि एक लेयर होती है सॉइल की जिसमें हम लोगों को ह्यूमस मिलता है और वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है सॉइल के लिए, क्योंकि ह्यूमस की वजह से अच्छी फसल उग सकती है उस मिट्टी पर। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो डेड प्लांट्स और एनिमल्स को ह्यूमस में कन्वर्ट कर देते हैं। ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को हम लोग डिकम्पोजर्स कहते हैं। तो ये चीज़ ना इंपॉर्टेंट हो जाती है, आप अच्छे से याद रखिए कि डिकम्पोजर्स किसे कहते हैं। तो ऐसे छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स जो कन्वर्ट कर देते हैं मरे हुए प्लांट्स को, एनिमल्स को ह्यूमस में, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम लोग डिकम्पोजर कहते हैं। ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं जंगल में, क्योंकि जो पत्तियाँ वगैरह गिरती हैं उनको ही ख़त्म करके ह्यूमस में कन्वर्ट कर देते हैं। पहेली ने कुछ डेड लीव्स उठाई और डिस्कवर किया कि उसमें लेयर ऑफ ह्यूमस है on Paheli removed some dead leaves and discovered under them a layer of humus on the forest floor. तो फॉरेस्ट फ्लोर पे पहेली को ह्यूमस की एक लेयर दिखाई पड़ी। तो प्रेजेंस जो थी ना ह्यूमस की, वो इंश्योर करती है कि न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं ना डेड प्लांट्स के एंड एनिमल्स के, वो दोबारा से सॉइल में चले जाएँ। क्योंकि जो प्लांट्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, वो कुछ ना कुछ उसमें न्यूट्रिएंट न्यूट्रिएंट्स होते हैं, वो जब वो खाना खाते हैं तो न्यूट्रिएंट्स उसकी बॉडी में जाते हैं। तो जब वो मर जाते हैं ना तो वो न्यूट्रिएंट्स दोबारा से ही मिट्टी में मिल जाते हैं। किसकी हेल्प से? डिकम्पोजर उनको डिकम्पोज करके खा के सारा का सारा न्यूट्रिएंट्स दोबारा से मिट्टी में ही मिला देते हैं एनिमल्स का। वहाँ से न्यूट्रिएंट्स जो है दोबारा से एब्जॉर्ब हो जाते हैं और प्लांट उनको दोबारा से यूज़ कर लेते हैं। इसको न्यूट्रिएंट रिसाइकलिंग भी हम लोग बोलते हैं, क्योंकि जो एनिमल्स मरे उनको डिकम्पोजर्स ने डिकम्पोज किया, न्यूट्रिएंट्स दोबारा से सॉइल में चले गए, सॉइल से फिर से प्लांट्स में चले गए और प्लांट्स को फिर से एनिमल्स ने खा लिया। तो इस तरीके से एक साइकिल बन जाती है। तीबुर फिर what happens if the animal die in the forest? तो शीला पूछती है कि क्या होगा अगर जानवर इधर मर जाएगा फॉरेस्ट में। तो टीबू ने रिप्लाई किया कि जो डेड एनिमल्स होते हैं ना, उनको कौन खाता है? वल्चर, क्रो, जकाल, इंसेक्ट्स, जो वल्चर वगैरह होती है, काफ़ी सारे जानवर डेड मरे हुए एनिमल्स को खा लेते हैं और इस तरीके से न्यूट्रिएंट जो है वो रिसाइकल हो जाता है या फिर साइकिल हो जाता है और फॉरेस्ट में एक भी चीज़ वेस्ट नहीं जाती है, क्योंकि जानवर किसी ना किसी तरह से उन चीज़ों का इस्तेमाल कर लेते हैं।